यहां पर हम Engineering Drawing के बारे में सीखेंगे क्या होता है Engineering Drawing Engineering Drawing is language of engineers Engineering Drawing, engineers की भासा होती है It is also a language, a graphical language that communicate ideas and information from one mind to another यह एक ऐसी भाशा है जो ग्राफिकल है ग्राफिकल में चित्र बनाते हैं और यह एक idea और information को एक mind से दूसरे mind में transfer करती है It communicates all needed information from the engineers who designed a part the workers who will make it जो भी जरूरी information है और जो ideas है जो engineer design करता है उसके mind से उसके पास transfer होता है उस worker के पास transfer होता है जो उस part को बनाता है Overall हम यह कह सकते है कि Engineering Drawing जो होती है एक language होती हो, एक भासा होती है जिससे हम किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, किसी भी पार्ट के बारे में जो information होती है, उसकी needed information होती है, जरूरी information होती है, उसको transfer करते हैं, designer to manufacturer. जब हमें मिलती है, तो दो तरह की projection use होती है, फ़स्ट एंगल यह है, और थर्ड एंगल इसका सेंबल यह है, अगर आपके टाइटल ब्लॉक में यह सेंबल है, तो वो ट्राइटल होगी फ़स्ट एंगल की, यह दूसरा अगर होगा, तो वो आपका ट्राइटल होगा थर्ड आपको पहचानना है कि अगर आपके पास कोई ड्राइट मिलती है, तो आपको सबसे पहले टैटल ब्लॉक में देखना है कि इसमें कौन सा सेंबल बना हुआ, इसके टैटल ब्लॉक में एंगल वाले सेंबल, वह आपके आप देखेंगे, अगर भाला बना रहेगा तो पर हम आपको दोनों ड्राइंग फास्ट एंगल और और थ्र्राइंग बने ही फिवीू है तो में बता देते हैं कि क्या एक्षिजनए को कि त्योंकर नेます से इसके left side में बना है, ऐसी drawing बनती है first angle में, third angle projection में front view के उपर बनता है top view, front view के right में ही इसका right side view बनेगा, अगर left side के है तो इसके left में बनेगा, इसका bottom side इसके bottom में बनेगा types of view, हमारा पहला type होता है orthographic view, दूसरा type होता है isometric view और तीसरा type होता है prospective view, आगे इस slide में हम इन views को detail में समझेंगे, orthographic view, यह example आपके सामने है, यहाँ पे कोई object रखा हुआ है, कि drawing बनानी है हमें, तो यह 3D object हमें दिख रहा है, तो हमें front, top, right side, 3 side दिख रहे हैं, इसको जब हमने convert किया orthographic projection में, तो front view, जब इदर हमने front से देखा, तो यह view दिखा, top से देखा, तो यह view दिखा, और right side से दिखा, तो यह view दिखा, यह drawing क्या कहलाएगा, orthographic drawing, overall आप कह सकते हैं कि जिस drawing में front view, top view, side view, अलग-अलग बनेंगे, वह होगा orthographic view, isometric view, यहाँ पर object हमें 3D में ही देखता है, 3D मतलब इसके 3 phase देखते हैं, इनको जो face देखते हैं, इनको isoplane बोलते हैं, जनरली जो left side का होते है उसको left isoplane बोलते है जो top side का है उसको top isoplane बोलेंगे और जो right side में है उसको right isoplane बोलेंगे और इसकी जो edge होती है वो ground line से तीज़ दिखरी का angle बनाती है इसका समझ्य का concept है और इसमें तीन phase दिखते हैं आपे दिखाएगे तीनों drawing में आपका left side isoplane है top side isoplane है और right side isoplane है इसी trace में यह left side isoplane है top isoplane है और right isoplane है तो आपको isometric view को देख रहे हैं तो isometric में क्या होता है कि जो यह length होगी वो इसके equal होगी prospective view यहाँ पे prospective view के थीन टाइप होते है one point prospective view, two point prospective view, three point prospective view अब हम इन तीनों के example अलग-अलग देखेंगे one point prospective view का example आपके सामने है one point prospective view में यह scène हमें देख रहा है सारे point एक point पे जाएक पिल जât यह point इस point को बोलता हैvinishing point और जुकिखी Direant में एक ही point है इसलिए फूले इसको बोलता है one point two point prospective view इसक्रीन पे डेख रहा हो यहाँ पे दू वेन सिंग पॉइंट पिलते हैं इसले इनको प्रस्पक्टिव यू कहते हैं त्री प्रस्पक्टिव यू जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहा हो यहाँ पर तीन पॉइंट आपको तीन वेनिसिंग पॉइंट मिल रहा है फास सेकेंड थार्ड तो इस तरह की ट्रोइंग अगर रहती है यहाँ पर तीन वेनिसिंग पॉइंट मिलते हैं उसको हम त्री पॉइंट प्रस्पक्टिव यू बहते हैं